तुम्हारे पहले पार्ट का वक्त हो गया है शुक्त कामनाई बच्चों हमारे बीज एक नए चात्रा आई है स्वागत करो सुप्रभाद ये क्या किया रुकिये मैं उठा के देता हूं ये रही आपकी किताब और फिर उसने सारे काटे चमत जमीन पर गिरा दिया है मैं हूँ सोफिया आपकी बेहन स्वाटेली बेहन वाँ कितना अच्छा लॉकेट है धन्यवाद इसी शाही समारों में पहनेंगी हम सब वहाँ आओंगे हमें उसका इंतिजार है एंबर और प्या क्या कर रही हो हमें लगता है कि सोफिया को जादू जुले पर बैटना चाहिए पता नहीं है पता जी ने कहां है उससे अच्छे से पेशाना लेकिन आम हर विद्यारती का ऐसे ही तो स्वागत करते है न वैसे बात तो सही है सुना सोफिया कहो जीपस कुछ काम है अपने जादू जुले पर बैटके देखा उससे जुलाना नहीं पड़ता वो अपने आप जुलता है जाए बैटके देखिए अपने आप जुलता है ऐसा पहले कभी नहीं सुना ओ नहीं अप आए का मज़ा है जेम्स तुम चीप है ओ नहीं फिक्र मत करो पहला दिन सब के लिए मश्किल होता है उन्हेंने मेरे सब भी ऐसे किया था अबला वर्क शुरू होने से पहले कपके सुखाने होंगे सोफिया रुकिए आप में तो कहा था वो आपकी बेहन है वो है यह आवास कैसी एक नंहा सब पंची तरो मत मैं मदद करती हूँ अब तुम ठीक हो बस तुम और मा जैसे होना चाहिए अब मुझे चलना चाहिए फिर मेलेंगे जन्यवाद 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 यह चैल उसके साथ नहीं करने चाहिए थी सोफिया, रुके राजकुमाणी सोफिया राजगुरु कुल में तुम्हारा पहला दिन कैसा रहा सूचाता उससे कही साहता मश्केल बैचारी, राजकुमारी वैसे कैसा रहेगा अगर तुम मेरे साथ मेरा तहे खाना देकनी चले मेरा मतब छादुई कम्रा पस यहां से उपर आजाओ और यहीं है वो जगह जहां जादू ही जादू होता है यह बस वर्मवोट है मेरा कववा अब शाथ हो जाओ वर्मी तुम राजकुमारी को डरा रहे हो देखो मैं सारे जादू शाहिकारे बनाता हूँ यहां पर वाह यह तो कमाल की जगह है मिस्टर सीटरिक है यह तुम्हेरे रक्षा यंद्र जैसा है अरे हां यह तो तुम बिल् शक्तियों के बारे में तो पता ही होगा तुम्हारे हर के का फल जरूर मिलेगा अच्छे का फल मीठा और बुरे का फल कड़वा साच हाँ बेल्कुल वैसे अगर यह असली लॉकेट है तो लेकिन इसकी सचाय का पता सिर्फ मेरे जैसे सचा जादूगरी लगा सकता है यह कि तूटाओा वजन फिर से नहीं जोड़ा चल सकता है वो बेलकुल सही कहती है ओ किती देर होगी देखो उमीद है तुम्हें यह सब अच्छा लागा मैं जानता हो यहां सब सीखने में तुम्हें वक्त लागेगा तो अगर तुम्हें कभी किसी मदर की जरूरत हो तो मेरा दर्वाजा हमेशा खुला है हाँ वो लॉकेट मेरा हो करे रहेगा हुँआ है कि अगरे तुम्हें लगता है यह उठाना चाहिए बजा कर रहे हो कल वो हमें देख चलाने लगी थी मेरे तुकान ही फटने वाले थे मैं चिलाने वाली नहीं हूँ तब तो ठीक है तुम हमें सुन सकती हो तुम बोल सकती हो क्या ये कभी चुप रह सकता है ऐसा पूछो है वैसे तुम हमें कैसे सुन सकती हो क्या क्या ये कोई जादू है तुम्हारे हर कियेगा, फल जरूर मिलेगा, अच्छे का फल मीठा और बुरे का फल कड़वा मैंने कलिक नन्य पंची की मदद की और शायद रक्षा हिंद्र ने मुझे प्राणियों से बात करने की शरक्ती दी ये तो बढ़िया है, क्योंके तुम राजकुमारी हो, इसलिए मैं तुमसे अभी के अभी कुछ जानना चाता हूँ क्लोवर, अभी नहीं, उसे तैयार होकर गुरुकुल जाना है कोई बात नहीं, क्लोवर, बताओ रुको, रुको, मुझे इतने कारेव लिने की जरूरत है, मुझे नीचे रखो कलती हो गई, तुम इतने प्यारी हो कि मैं कुछ को रोक ही नहीं सकी तो रोका करो, मदद करोगी ठीक है, तो अब ये बताओ, कि हम जंगल के जानवर तुम राज कुमारियों के इतने सालों से मदद क्यों करते आए हैं मुझे नहीं पता